Hello, Moto.
तो नया साल शुरू हो चुका है। सबसे पहले नए साल की सबको शुभकामनाएं। आपका जो ये नया साल है वो काफ़ी अच्छा हो, पिछले साल से काफ़ी बेहतर हो। साथ ही साथ आपने जो भी गोल सेट किए, आपके जो भी ड्रीम्स है इस साल पूरे हो जाए। तो इस साल का ये हमारा पहला फेस कैम वीडियो है। हाँ, मैंने कल एक शॉर्ट वीडियो बनाया था, वो जल्दबाजी में बनाया था क्योंकि मैं थोड़ा बिजी था। तो ये पहला फेस कैम और लॉन्ग वीडियो है हमारा, और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं motorola के अपकमिंग स्मार्टफोन के बारे में, जो कि है motorola g71। ये स्मार्टफोन यूरोप और चाइना जैसी कंट्रीज में ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, और ये स्मार्टफोन जो ऑफर करता है ना, जिस प्राइस पे ऑफर करता है, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा ये स्मार्टफोन। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए इस वीडियो में हम इसी स्मार्टफोन के ऊपर बात करने वाले हैं, क्योंकि ये स्मार्टफोन बहुत ही जल्दी इंडिया में लॉन्च होने वाला है। तो आपने कुछ टाइम से नोटिस किया होगा कि motorola अच्छा कमबैक कर रहा है, काफी अच्छे अच्छे स्मार्टफोन मार्केट में लेकर आ रहा है। तो motorola की जो जी सीरीज है, जिसमें जी थर्टी वन वगैरह स्मार्टफोन आए थे जो कि काफी ज्यादा पॉपुलर हो गए थे, तो उसी जी फैमिली का ये एक मेंबर है। तो g71 बाकी जी सीरीज के स्मार्टफोन जैसा ही दिखता है, तो इतना ज्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है। अगर आप सामने से देखेंगे तो आप ऐसा बोलेंगे कि ये जी थर्टी वन स्मार्टफोन है। तो इस स्मार्टफोन को देखकर ऐसा लग रहा है कि इसमें जो फिंगरप्रिंट स्कैनर आता है वो रियर में आता है। तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर होता या फिर साइड माउंटेड होता तो और ज्यादा बेहतर रहता। और बाकी जैसे फ्रंट साइड से इसकी बात करें तो फ्रंट साइड से ये टिपिकल moto g31 जैसा ही लग रहा है, तो इतना कुछ चेंज नहीं है। हाँ, यहाँ पर भी हमें सेंटर पंच होल देखने को मिलता है, तो आपको स्क्रीन में जो वो फुल व्यू आएगा। ये एक 5G स्मार्टफोन है, तो इसमें डेफिनेटली 5G तो होने वाला है, लेकिन एक स्मार्टफोन का नाम से 5G होना और एक्चुअली एक 5G स्मार्टफोन होने में काफी ज्यादा डिफरेंस है। तो ये स्मार्टफोन एक्चुअल में एक 5G स्मार्टफोन है, क्योंकि एक 5G स्मार्टफोन में सबसे ज्यादा जरूरी होते हैं 5G बैंड्स। तो चाइना और यूरोप जैसी कंट्रीज में जहां पर ये लॉन्च हुआ है वहां पर हमें इसमें 13 5G बैंड्स देखने को मिलते हैं। अगर इंडिया में भी इतने ही बैंड्स ये ऑफर करता है, जो कि लग रहा है इतने ही होने वाले, तो ये smartphone one of the best 5G smartphone बन जाएगा, उस लिस्ट में चला जाएगा। तो प्राइस की बात हम इसके बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की, इसके अंदर बाहर क्या माल भरा हुआ है। तो सबसे पहले डिस्प्ले की बात करें तो 6.4 इंचेस का एक OLED डिस्प्ले मिलता है। तो काफी सारे लोग कंफ्यूज होते हैं OLED और AMOLED में, तो दोनों एक ही है, बस नाम अलग-अलग है। तो बस ऐसा है कि बाहर पिंटू और घर में चिंटू, बस यही बात है, वरना आदमी एक ही है। बस कंपनी जो है वो OLED या फिर AMOLED बोल के हमको कंफ्यूज करती है। तो इस फोन में स्टैंडर्ड 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, यहाँ पर 90 हर्ट्ज या फिर 120 हर्ट्ज होता तो और ज्यादा बेहतर रहता। ठीक है, अब क्या कर सकते हैं, काम चलाना पड़ेगा। और प्रोसेसर की बात करें तो Snapdragon का 695 प्रोसेसर आता है, जो कि एक 5G प्रोसेसर है और सबसे इंपॉर्टेंट काफी ज्यादा पावरफुल है। तो ये 600 सीरीज का एक प्रोसेसर है, ये समझकर इसको अंडर एस्टिमेट बिल्कुल भी नहीं करना। ये Snapdragon के 720G प्रोसेसर को भी पीछे छोड़ देता है कुछ मामलों में, और अंतुतु स्कोर में तो ये बिल्कुल ही पीछे छोड़ देता है। तो हाँ, नो डाउट आपको परफॉर्मेंस काफी बढ़िया मिलने वाली है इस फोन में। इसमें आपको eight G B plus one twenty eight जीबी तक का रैम स्टोरेज ऑप्शन मिलने वाला है और आप इसमें एसडी कार्ड भी लगा सकते हैं, जो कि अच्छी बात है अगर आपको ज़्यादा स्टोरेज की जरूरत है। और बात करें कैमरा की तो रियर में ट्रिपल कैमरा सेटअप होने वाला है। 50 मेगापिक्सल का मेन, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का वही useless macro lens, telephoto lens क्यों नहीं देते पता नहीं। और सेल्फी कैमरा की बात करें जिससे लोगों को ज़्यादा प्यार होता है, इसमें हमें 16 मेगापिक्सल का सेंटर पंच होल कैमरा मिलता है, तो या आप सेल्फी वगैरह भी खींच सकते हैं। और 5000 mAh की बैटरी मिलती है जो कि आपको अच्छा बैकअप देगी। 33 वॉट का फास्ट चार्जर मिलता है, तो आपको चार्जिंग स्पीड में इसमें अच्छी खासी देखने को मिलेगी। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर जो कि है प्राइस। इस फोन का प्राइस क्या होने वाला है, तो यूरोप कंट्री में ये लॉन्च हुआ था 25,000 के अराउंड, चाइना में लॉन्च हुआ था 19,000 के अराउंड, तो इंडिया में भी डेफिनेटली ये 20,000 के नीचे ही आएगा। तो हाँ, 20,000 के अंदर ये स्मार्टफोन आपको AMOLED display, 5G और अच्छा कैमरा सेटअप और साथ ही साथ अच्छा बैटरी बैकअप वगैरह ऑफर करेगा। तो स्पेसिफिकेशन वाइज ये स्मार्टफोन नो डाउट काफी ज्यादा इंप्रेसिव है। जब आ जाएगा तब इसके रिव्यूज वगैरह आएंगे, तब और देखेंगे कि कितना अच्छा स्मार्टफोन है। लेकिन नो डाउट स्पेसिफिकेशन को देखते हुए ये स्मार्टफोन बहुत ही बढ़िया लग रहा है। और लॉन्च डेट की बात करें तो अभी तक ऐसे कंफर्म कोई न्यूज नहीं है, तो कंफर्म ऐसी कोई डेट नहीं कि इस तारीख पे आ रहा है या फिर उस तारीख पे आ रहा है। जब डेट पता चल जाएगी तो मैं आपको बता दूंगा। तो ये स्मार्टफोन आपको कैसा लगा आप नीचे कमेंट में बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। और हाँ, आपको फिर से नए साल की शुभकामनाएं।